हेलो मेरी यूट्यूब फैमिली, मैं हूँ रजनी और आप देख रहे हैं रजनी की रेसिपी और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बिल्कुल धमाकेदार रेसिपी। जी हाँ, जो चूड़ियाँ मैं ले रही हूँ ये मैंने पहनने के लिए नहीं ले रखी हैं। देखिए ये चूड़ियाँ ही से बनाएँगे आज हम बिल्कुल एकदम धमाकेदार रेसिपी, जो शायद यूट्यूब पर आप पहली बार देख रहे हो। तो देखिए ये ले लिया है मैंने साबूदाना और साबूदाना लिया हुआ है मैंने एक कटोरी। बिल्कुल फ्रेश साबूदाना आपको लेना है। साबूदाना बाज़ार में दो तरह के आते हैं, वैसे कोई सा भी ले सकते हैं आप इस रेसिपी को बनाने के लिए, लेकिन आपको साबूदाना जब लें तो इसे अच्छी तरीके से वॉश यानी साफ़ कर लेना है, इसमें डस्ट बिल्कुल नहीं रहनी चाहिए। तो देखिए साबूदाने के बिल्कुल एकदम अलग अलग खिले खिले से दाने हैं आप, पर फिर भी आपको मैं बता दूँ कि साबूदाना आप कोई सा भी ले सकते हैं। बाज़ार में मोटा वाला भी साबूदाना आता है और एक बारीक वाला साबूदाना भी आता है, लेकिन आपको कोई सा भी जो भी आपके पास हो उसी से बना लेंगे। तो इसे हम अच्छी तरीके से दो से तीन बार धो लेना है और धोने के बाद इसे चार से पाँच घंटे भीग कर रखना है। और देखिए मेरा ज़्यादा देर भीग गया था, तो देखिए ज़्यादा देर भीगने के बाद ही इस तरीके से हो जाता है, लेकिन आपका अगर नहीं हो रहा है तो आप इसे हल्का सा मिक्सी के जार में डाल लीजिए और हल्का सा पीस लीजिए, यानी कि दरदरा सा कर लीजिए, ज़्यादा महीन बिल्कुल नहीं करना है, जैसे मैं दिखा रही हूँ इसी तरीके से रखना है आपको। और देखिए ये ले लिया है मैंने कढ़ाई, और कढ़ाई में हल्का यानी कि एक गिलास या एक गिलास से कम आप पानी चढ़ा सकते हैं, इसे ज़्यादा बिल्कुल नहीं चढ़ाना है आपको। और देखिए ये ले लिया है मैंने एक प्लेट, और प्लेट को हल्का सा ग्रीस कर लेती हैं। ये सरसों का तेल से बिल्कुल ग्रीस नहीं करना है, या तो आप देसी घी लीजिए या फिर आपको रिफाइंड ऑयल लेना है। इन दोनों ही चीज़ों से आपको अपने प्लेट को ग्रीस करना है, इससे ज़्यादा नहीं। जैसे कि आप सरसों का तेल ले लेंगे तो उससे होता क्या है कि जो हम पापड़ बनाने जा रहे हैं इससे आपके ज़्यादा दिन चलेंगे नहीं, इसमें महक आती है एक अजीब सी जो कि सरसों के तेल लगाने से होता है। तो आपको यही दो चीज़ें लगानी है, या तो आप सरसों का तेल लगाइए, या सॉरी सरसों का नहीं, आप देसी घी लगा लीजिए या फिर आप रिफाइंड ऑयल। और देखिए ये ले लिया है मैंने जो चूड़ी मैं अभी आपको दिखा रही थी, इन्हीं चूड़ी से बनाने वाले हैं, एकदम आप बाज़ार से लाना ही भूल जाएँगे। इस तरीके के मैं आज आपको साबूदाने से बनाने वाली हूँ, पापड़ बनाकर दिखाने वाले हैं। तो देखिए ये मैंने चारों को रख ली है। अगर आपकी प्लेट इससे बड़ी है और आपकी कढ़ाई इससे बड़ी है तो आप उससे ज़्यादा भी रख सकते हैं, लेकिन मेरी कढ़ाई बस इतनी ही बड़ी है कि मैं चार ही रख सकती हूँ एक प्लेट में। तो देखिए मैंने चारों को रख लिया है और ऊपर से जो मैंने पेस्ट लिया था वो दिखा देती हूँ मैं आपको। इसमें ना तो मैंने कोई नमक डाला है ना कोई मिर्च डाली है, बिल्कुल मैंने व्रत के लिए भी बनाए हुए हैं। मैं दो तरह से बनाकर दिखाने वाली हूँ, मैंने सादा बनाए हैं। तो देखिए इसमें कुछ भी चीज़ हमने नहीं डाल रखी है, तो ये जैसे मैंने आपको बताया था सेम वैसा ही है। और देखिए इसे ऐसे हाथ से उंगली से फैला लेते हैं। अगर आपको यह उंगली पर चिपकता नज़र आता है तो इस टाइम आप इसमें हल्का सा घी लगाएँ या फिर रिफाइंड ऑयल लगा लीजिए ताकि ये आपके हाथों में ना चिपके।
तो देखिए, ये चूड़ी से ऊपर बिल्कुल नहीं आना चाहिए। जो भी आप ये डाल रहे हैं साबूदाना का पेस्ट, ये चूड़ी से ऊपर नहीं आना चाहिए, बस इतना ही रहना चाहिए जितनी कि हमारी चूड़ी है। तो देखिए, इसी तरीके से हम बनाएँगे। दूसरे में भी इसी तरीके से दिखा देती हूँ मैं आपको, ऐसे ही डालना है। देखिए, मैंने दो में डाल लिया है, मैं फिर से दिखा देती हूँ, क्योंकि एक बार आपको अगर नहीं पता चल रहा है तो दोबारा से। और इस बात का मैं फिर से याद दिला दूँ कि मैंने इसमें कुछ भी नहीं डाला है, सिर्फ साबूदाने को मैंने तीन से चार घंटे भीगा भिगो कर रखा था। और देखिए, ये हल्का सा दरा सा मिक्सी में आप पीस लीजिए। और देखिए, एक फाइन पेस्ट, यानी कि ज़्यादा बारीक नहीं करना है, हल्का सा रखना है, क्योंकि जब भी हमारे पापड़ आएँगे तो हल्के हल्के से इसमें दाने से भी आते हैं। बहुत ही सुंदर लगता है खाने में और देखने में तो इसका जवाब ही नहीं है। देखिए, चारों को मैंने अच्छी तरीके से ये चूड़ियों के बीच का आकार जो है वो भर लिया है। और चलिए, तो अब हम अपनी कढ़ाई में इसकी तैयारी कर लेते हैं। देखिए, कढ़ाई में जो पानी छोड़ा था वो रखा हुआ है और हल्का सा आधी कटोरी पानी रख लिया, ताकि जब इसमें भाप बनेगी तो ये हमारी जो प्लेट है इधर उधर नहीं गिरेगी। तो देखिए, मैंने इस प्लेट को इस पर रख दिया है और रखने के बाद आपको एक बड़ी प्लेट है इसके ऊपर, ताकि इसमें भाप ना निकले। इतनी बड़ी प्लेट आपको लेनी है, इसे ऊपर से हमें कवर कर देना है। जो इसकी भाप बनेगी उसी में ये पकेगा। जब भी आप गैस का फ्लेम रखें तो मीडियम ही रखें, और मैं तो कहूँगी कि बिल्कुल मीडियम से भी कम ही रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बहुत ही आसानी से और जल्दी, मतलब आराम से जितना पकता है पापड़ उतना ही अच्छा बनता भी है। तो देखिए, जो दूसरा पेस्ट रखा था मैं उसमें दिखा देती हूँ। मैंने इसमें हल्की सी हरी मिर्च भी डाल रखी है, काट ली है बारीक बारीक सी, ऊपर से लाल मिर्च भी डाल ली है, जीरा डाल लिया है। और देखिए, इसे जीरे को डालने के बाद इसमें हल्का सा नमक डालेंगे। पापड़ जब भी बनाएं तो ज़्यादा नमक नहीं डालते, तो इसमें हल्का सा नमक मैंने डाल लिया है। और इसे अच्छी तरीके से मिलाएंगे ताकि इसमें अच्छी तरीके से मिल जाए, ताकि जो पेस्ट है कहीं कम या ज़्यादा ना हो जाए। तो हमारे पापड़ को बनाने के लिए इसे अच्छी तरीके से तीन से चार बार फेंट लेंगे तो ये सारे में मिल जाएगा। तो देखिए, इसी तरीके से मैं आपको दिखा रही हूँ, क्योंकि दो तरह से बनाने वाले हैं। अगर आपको व्रत के लिए बनाने हैं तो सादा बना लीजिए, और अगर आपको डेली खाने के लिए बनाने हैं अपने, जैसे कि कोई मेहमान आ जाता है या फिर आप अपने लिए बनाना चाहते हैं। देखिए, सबसे बढ़िया बात तो ये है कि आप सफ़र में जा रहे हो तो ये बना कर ले जाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। एक बार आप बना लेंगे तो बार-बार यही बनाना पसंद करेंगे। सारे पापड़ों से बहुत अच्छे लगते हैं। तो देखिए, वो भी मैंने मिला लिया और ये भी चेक कर लेते हैं। तो देखिए, हल्का सा मुझे लग रहा है कि ये जैसे कि पक जाएगा ना तो पीला पीला सा हो जाता है, तो उसी तरीके से होना है। तो देखिए, शायद हाँ हो गए हैं हमारे। और देखिए, मैं निकाल लेती हूँ। और देखिए, अच्छी तरीके से हमारे हो गए हैं। देखिए, और मैं इसे निकाल कर दिखा देती हूँ। जब ठंडा हो जाएगा, जैसे कि ज़्यादा ठंडा भी नहीं, ठंडा हो जाएगा तो वैसे ज़्यादा ठंडा हो जाता है तो अपने आप ही निकल जाता है, लेकिन मेरा भी हल्का सा गर्म है तो मैं इसीलिए चाकू लगा रही हूँ, क्योंकि प्लेट हल्की गर्म हो जाती है। तो देखिए, मैं धीरे धीरे कर कर आपको सारे निकाल कर दिखा देती हूँ। जैसे ही ठंडा हो जाएगा तो फिर आपको कोई दिक्कत भी नहीं होगी। तो देखिए, मैं इन्हें निकाल लेती हूँ सारों को।
देखिए दोस्तों, मैं याद दिला दूँ, अगर आपको मेरी बनी ये रेसिपी और देखिए साबूदाने के बने ये पापड़ अच्छे लगे तो please please like share subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। और देखिए वो तो फ्री में होता है, उसमें तो भाई कोई पैसे नहीं जाते हैं। इससे होता क्या है कि जो भी वीडियो बनाता है उसे मोटिवेशन मिलती है, वो बनाता है, फिर आपको अच्छी अच्छी रेसिपी लाता है। तो देखिए हमारे जो पापड़ हैं वो बनकर तैयार हो गए हैं और मैं दिखा देती हूँ इसे। देखिए मेरे हाथ को आप आर पार देख सकते हैं, इतना अच्छा बनकर तैयार हुआ है। और आप इस तरीके से पापड़ बनाएंगे ना, एक कटोरी से कम से कम पचास पापड़ आपके तैयार हो जाएंगे। बहुत ही जल्दी और झटपट बनकर भी तैयार हो जाते हैं और खाने में तो इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा है। ये मैंने एक कपड़ा ले लिया है, चाहे तो आप इसे पंखे में सुखा सकते हैं अगर आपके घर पर धूप नहीं आती है, या फिर आपके पास धूप आ रही है तो इसे ज़्यादा समय नहीं लगना है, तीन से चार घंटे में ये सूख जाते हैं पापड़, क्योंकि हमने इसे पहले ही पका रखा है तो इसे ज़्यादा समय तो लगेगा नहीं। तो देखिए मैंने दिखा दिया है। अब देखिए मैं दूसरे वाले भी पापड़ आपको दिखाने वाली हूँ। तो ये फिर से मैंने एक प्लेट ले लिया है, क्योंकि हमने तो इस पर पहले ही ऑयल लगा रखा था, तो आपको दोबारा अगर आपका नहीं है, कम है तो लगा सकते हैं, बाकी मेरा लगा हुआ है तो मैं ज़्यादा नहीं लगाऊंगी। तो देखिए मैंने चूड़ियाँ लगा दी हैं और देखिए जो मैंने पापड़ के लिए पेस्ट तैयार किया था, ये चटपटे मसालेदार पापड़ हैं और इसे तो एक बार आप खा लेंगे तो बस इसके तो फ़ैन हो जाएंगे। देखिए बच्चे हों या बड़े हों, हमेशा यही कहेंगे। और आप किलो किलो दो दो किलो साबूदाना लाएंगे और ये कहेंगे भाई पापड़ भी बनाओ हमारे लिए, तो साबूदाने के पापड़ ही बनाओ, क्योंकि ये सबसे बहुत अच्छे लगते हैं। जितने भी आज तक आपने पापड़ देखे होंगे उन सब के बाप हैं भाई ये। तो देखिए मैंने फैला लिया है, मैं दूसरा भी फैला लेती हूँ इसी तरीके से। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको इसलिए दिखा रही हूँ ताकि आपको बनाने में कोई भी दिक्कत ना हो। दोबारा से भी देखिए फिर से दिखा रही हूँ आपको, इसी तरीके से आपको भी फैला लेना है। चूड़ी से बाहर बिल्कुल नहीं करना है। अगर आप चूड़ी से बाहर करेंगे तो इसके सेप ख़राब हो जाएगी और ये अच्छे भी नहीं बनेंगे। दूसरी बात ये उतरने में भी दिक्कत होंगे। तो देखिए इसीलिए हमने चूड़ियों के बीच में बनाया हुआ है। तो देखिए सारों को बना लिया है, मैंने कढ़ाई में भी चढ़ा दिया है। इसे फिर से ढक देते हैं पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट बाद फिर से चेक करेंगे तो देखिए हमारे पापड़ पक अच्छी तरीके से पक चुके हैं, उनका कलर भी चेंज हो चुका है। और अब इसे फिर से निकाल लेंगे हम एक जो हमारी अपनी जिस भी कपड़े में आप रखना चाहते हैं उसी कपड़े पर हम इस पर निकाल लेंगे। देखिए ये मैंने ठंडा कर लिया तो देखिए कितनी आसानी से निकल गया है। ठंडा होने के बाद अपने आप ही चूड़ियाँ छोड़ देती हैं, क्योंकि पापड़ जो है वो थोड़ा सा छोटे हो जाते हैं, सुकड़ जाते हैं हल्के से। तो देखिए इसी तरीके से हमारे ये सारे पापड़ हमें बनाने हैं। मैं फिर से आपको दिखा दूं, देखिए उठाकर भी दिखा देती हूँ, बहुत ही आसानी से उठ जाते हैं और क्योंकि ये आधे तो पक चुके हैं। इसी तरीके से आपको बनाने हैं सारे पापड़।
चलिए तो देखिए, अब मैं इसे कपड़े पर आपको दिखा देती हूँ। ये मैंने कपड़ा ले लिया है। आप कोई सा भी कलर कलर का कपड़ा लेंगे तो इसमें एक दिक्कत हो जाती है कि कपड़े में कलर जो होता है छूट जाता है। तो ज़्यादातर आपको सफ़ेद ही कपड़ा लेना चाहिए। देखिए मैंने सफ़ेद कपड़ा लिया है और देखिए मैं ऊपर आ चुकी हूँ। हल्की सी धूप आई हुई है, ज़्यादा नहीं है, लेकिन जितनी भी आई है इतने में ही ये सूख जाएंगे। तो देखिए ये मैं सारों को फैला लेती हूँ। मैंने देखिए कुछ पापड़ आपको दिखाए हैं जो सफ़ेद बने हुए हैं, वो सफ़ेद जो बर्ती होते हैं उनके लिए, और जो बर्ती नहीं है उनके लिए आप जब बनाएंगे तो उनका कलर इस तरीके का हो जाएगा, हल्का सा पीलेपन पर। तो देखिए मेरे सारे पापड़ बनकर हो गए हैं तैयार। दोस्तों फिर से याद दिला दूं आपको, मेरे बने ये पापड़ अच्छे लगें तो please please like share subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। और कमेंट में अगर आपको अच्छे इससे और अच्छे पापड़ की रेसिपी चाहिए है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं इससे अच्छे पापड़ भी आपके लिए ज़रूर लेकर आने वाली हूँ।